नमस्कार दोस्तों, मैं विनय सिंह जादौन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे ACF_RFO Interview 2018 के बारे में। आज हमारा इंटरव्यू था और आज हम देकर आए हुए हैं। हमारा जो इंटरव्यू पड़ा था वो श्री रामजी मौर्य के बोर्ड में पड़ा था और उनका जो बर्ताव था वो काफ़ी कोऑपरेटिव था। कई सारे क्वेश्चन पूछे गए और कुछ क्वेश्चन का जवाब देने में नर्वसनेस के कारण थोड़ा नहीं दे पाया। बाकी क्वेश्चन बहुत ख़ास नहीं थे, बेसिक क्वेश्चन पूछे गए हैं। कुछ क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस करता हूँ जो मुझे याद आ रहे हैं अभी। सेकंड शिफ्ट में हमारा इंटरव्यू था। पहला क्वेश्चन तो अभी पहले होता था कि किसी का जो एकेडमिक रिकॉर्ड है वो उनके पास नहीं होता था। अभी उनको पूरा रहता है आपके बारे में कि कब आपने ग्रेजुएशन किया, कब आपने पीजी किया, सारा कुछ रहता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन उनका यही था कि आपने इतने पहले ग्रेजुएशन किया था, उसके बाद इतना गैप क्यों, क्या कर रहे थे, ये क्वेश्चन था। पूरा बाकायदा ईयर बताया था और उन्होंने क्या मैंने किया हुआ ग्रेजुएशन में वो सब पूरा बताया था। तो ये अब पूरी तरीके से तैयार होके जाएँगे, जब भी जाएँगे आप उनसे कुछ छिपा नहीं सकते और जो भी चीज़ें हैं ईमानदारी के साथ आप बताएँगे। फिर उनका क्वेश्चन ये था कि आपके ऑप्शनल विषय क्या थे, तो मैंने कहा कि एनिमल हस्बेंड्री और वेटरनरी साइंस तथा दूसरा हमारा एनवायरमेंटल साइंस। तो उन्होंने पूछा कि आपके ग्रेजुएशन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स है, इनमें से आपने क्यों नहीं लिया? तो मैंने कहा कि चूँकि मेरा एक लंबा गैप हो, हो गया था और उतनी कमांड नहीं थी हमारे विषय जो थे ग्रेजुएशन वाले, इस वजह से इसको एनिमल हस्बेंड्री को लिया। एनिमल हस्बेंड्री लेने का रीज़न ये था कि मैं ग्रामीण पृष्ठभूमि से बिलोंग करता हूँ और पशुपालन और पशु चिकित्सा से थोड़ा सा फैमिलियर था, बायोलॉजी से भी रिलेटेड है ये सब्जेक्ट, इस वजह से मैंने इसको लिया। और एनवायरमेंटल साइंस के बारे में पूछा ही नहीं तो मैंने बताया नहीं। उम्मीद ये की जा रही थी कि एनवायरमेंटल साइंस से क्वेश्चन पूछे जाएँगे क्योंकि पहले दिन ज़्यादातर क्वेश्चन उसी से आ रहे थे। इस बार ऐसा नहीं हुआ। सारा जो फोकस था वो एनिमल हस्बेंड्री और वेटरनरी साइंस पर था। बेसिक क्वेश्चन थे। क्वेश्चन पूछा गया कि आप एसीएफ क्यों बनना चाहते हैं, उसका जवाब दिया था। एसीएफ क्या होता है, मिनिस्ट्री पूछा था किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है ये, मिनिस्ट्री का पूरा नाम पूछा गया था। आ, अपने यूपी के जो इसके मिनिस्टर है जिसके अंडर में ये मिनिस्ट्री आती है उनका नाम पूछा गया था। केंद्रीय मंत्री का नाम पूछा गया था। और इसके अलावा दूध में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, बकरियों की तीन नस्लों के बारे में, गाय की तीन नस्लों के बारे में पूछा गया। डोमेस्टिक जो एनिमल और वाइल्ड एनिमल में क्या फ़र्क होता है, क्या डिफरेंसेस होते हैं, ये पूछा गया था। इसके बाद कुछ क्वेश्चन हल्के फुल्के पूछे गए, एक हल्का फुल्का माहौल करने के लिए कि जैसे राष्ट्रीय पशु कौन सा है, राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है, यूपी का राष्ट्रीय पशु कौन सा है, ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन जो आपके मैथ्स है, मैथ्स के एक दो फॉर्मूले वगैरह पूछे गए।
आपने जो ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट लिए हैं जैसे केमिस्ट्री तो उन्होंने कहा कि केमिस्ट्री का यूज़ कहाँ करेंगे, यहाँ पर अगर जाते हैं आप तो कैसे यूज़ करेंगे। तो कुल मिला के इस तरीके से ज़्यादातर इंटरव्यू हमारा जो था वो सारा का सारा फोकस रहा है हमारे एनिमल हस्बेंड्री और वेटरनरी साइंस पे सारा फोकस रहा है। बाकी लगभग पंद्रह मिनट तक चलता है इंटरव्यू और बेसिक क्वेश्चन होते हैं, कुछ ख़ास नहीं होते, उसी में नर्वस हो जाते हैं लोग और बता नहीं पाते हैं, आता सब कुछ है। ओबियस सी बात है, कोई मेंस क्लियर करके गया है तो आता है उसको, लेकिन वहाँ पर ख़ुद को बताना और अच्छे तरीके से बताना ये अलग चीज़ें होती हैं। तो कई सारी वर्ड सेंचुरी वगैरह, भरतपुर वगैरह पूछा गया था, ये सारे कुछ थे। और कुछ घुमाने की भी कोशिश की कोशिश की गई थी। उन्होंने पूछा कि वाइल्ड एनिमल या डोमेस्टिक एनिमल से दोनों में से किससे सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है, फ़ायदा किससे होता है, तो इसका जवाब देना था। वो ज़बरदस्ती कहलवाना चाह रहे थे कि पशुओं की तस्करी करने से, उनको मार कर बेचने से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, तो ऐसे क्वेश्चन से बचना था हमें। और एवरेज गया, कुछ बहुत अच्छा नहीं, बहुत ही ख़राब भी नहीं, तो एक दो मिस्टेक करी मैंने, देखते हैं क्या होता है। धन्यवाद।